नमस्कार दोस्तों आज मैं बात करूँगा डाइजेशन से रिलेडिव सीधा सिद्धान तो होता है कि हमारे पेट का सही ना रहना अपच हो जाना, खटी डटारे आना, गैस का बनना सही से किसी भी चीज को खाने के बाद में उसका प्रॉपरली तरीके से डाइजेशन ना होना डाइजेशन सिस्टम हमारा सिधान सिर्फ एक होता है कि हमारे पाचन क्रिया को किसी तरीके से इंप्रूब कैसे होगा आज मैं बात करूगा इसी बात करें कि digestion system को मुझे कैशे improve करना है improve करने के लिए a baby digestion system के लिए सबसे पहले जो है एक आपको मैं बताऊंगा आज home remedy home remedy में क्या होता है कि जो हम अलब कर तरफ होई में जो भी चीजें प्रियोग करते हैं उनसे हम अपने डाइजेशन सिस्टम को किस तरीके से इंप्रूब करें तो उसमें सबसे नमबर एक में चीज आती है अजवाइन आप जोए अजवाइन को चार चम्मच के सम्तिंग चार चम्मच आप एक गलास पानी में रात्री के समय भिगो दीजिए भीगोने के बाद में उसको आप जो है सुबह के समय उस पानी को जो मनदब अजवाइन को निकाल के छान लीजिए छानने के बाद आप उस अजवाइन को फेक दीजिए अजवाइन को फेक दीजिए और जो पानी बचेगा ये गलास उस पानी को आप जो है घूट-मूट करक कि आपको आराम से पीना है वो भी खाली पेड कुछ भी कि यह आपको लगबग 15 दिन तक कारे करना होगा 15 दिनों में आप अपने अंदर की इम्मिनिटी पावर और अपने डाइजेसिव सिस्टम को एकदम इंप्रूब कर सकेंगे इसमें क्या होता है कि जो भी आपको समस्या हो रही थी खाने से संबंदित पचा सही से खाना ना पचना आपका सही से खाना भी पचेगा अपच होना अपच आपकी बंद हो जाएगी खटी डगा रहे आना वो भी आपकी बंद हो जाएगी इन सारी चीजों को सही से प्रियोग करना और किस तरीके से मुझे जो है इसको रूल में फालो करना है इन सभी प्रावलम का निस्तारण मात्र 15 दिनों में आप बिल्कुल स्वस्त और पेट का भारीपन बिल्कुल खत्म हो जाएगा इसको करने के लिए आपको जो है नियमित रूप से पंदरा दिन तक इसको यूज़ करना होगा पंद्रा दिनों के बाद में आप इसको एक दिन छोड़ के एक दिन यूज़ करिए ये आप इसी तरीके से पूरा महिना एक महिने का आपको करना है पंद्रा दिनों तक क्या है आपको पलड़े करना है और पंद्रा दिन के बाद में आपको एक दिन छोड़ के करना है इससे आपको आपके शरीर पर बहुत सारे सौस्ते लाब देखने को मिलेंगे उमीद करता हूँ कि आप इसको देखेंगे और इसको समझेंगे और इसको करेंगे करने से आपको जो लाब होगा वो आप मुझे कमेंट वाक्स में जरूर बताईएगा धन्यवाद